नमस्कार, स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आप सभी का हमारे YouTube, Facebook और Instagram पर, और उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे हैं, स्वस्थ हैं। आज मैं आपको जानकारी दूंगा शुक्र ग्रह, दैत्य गुरु शुक्र, जिनका प्रभाव बड़ा जबरदस्त है, जिनके प्रभाव से जीवन बहुत ज़्यादा व्यापक रूप में प्रभावित होता है। शुक्र ग्रह जो हमारे जीवन में सौंदर्य प्रसारण ऐश्वर्य के कारक होते हैं। शुक्र ग्रह जो जिसको जिन्होंने दैत्यों को शिक्षा दी, जैसे देवताओं को देवगुरु बृहस्पति ने दी, ज्ञानी भी हैं, ग्लैमर से भी जोड़ते हैं, सौंदर्य प्रसारण से भी जोड़ते हैं, अच्छे खासे नीतिवान ग्रह भी हैं, एग्जीक्यूशन पावर बहुत अच्छी है, चीज़ों को योजनाबद्ध तरीके से करना पसंद करते हैं, और सबसे अच्छी बात कि जो भी काम करते हैं उसको पूरी डेडिकेशन से करते हैं। इसीलिए कहते हैं कि बिना शुक्र के जीवन आगे नहीं बढ़ सकता, बिना शुक्र के जीवन को नई दिशा और दशा नहीं मिल सकती। और ये बात बिल्कुल परम सत्य है, ये मैंने देख लिया अच्छे से। मैंने इतना अनुभव करके ये देख चुका हूँ लोगों के साथ कुंडलियाँ देख देख करके कि जिसका शुक्र कमज़ोर होगा उसकी मैरिज लाइफ भी डिस्टर्ब होगी, जिसका शुक्र कमज़ोर होगा उसको ग्लैमर का सुख नहीं मिल पाएगा, सुख सुविधाएं अर्जित नहीं कर पाएगा ऐसा व्यक्ति, मतलब वो उलझा ही रहेगा अपने जीवन में, किसी न किसी रूप में वो परेशानी में बना रहेगा। ऐसा योग यहाँ पर बन जाता है। और जिसकी कुंडली में शुक्र बलवान होगा वो नाम भी कमाएगा, यश वैभव उन्नति सब प्राप्त करेगा, और साथ में उसकी ख्याति जो है ना वो एक सीमित दायरे में नहीं रहती, दायरे से आगे रहती है। मतलब उसको बहुत लाखों लोग जान जाते हैं, और उसके शुक्र की दशा आ जाए, शुक्र उसका पावरफुल हो जाए तो फिर कहना ही क्या। अभी आपने थंबनेल पढ़ा और उसमें लिखा है कि दो राशियों के लिए अगर किस्मत नहीं चमकी तो कहना, ये 25 दिन सिर्फ आपके। और दो राशियों के लिए लिखा है कि पलक झपकते ये होगा आपके साथ। अब ऐसा क्यों लिखा है ये भी अभी आपको क्लियर हो जाएगा। तो शुरुआत करते हैं धनु राशि से। धनु राशि जो बड़ी महत्वपूर्ण राशि होती है, जिसके स्वामी ग्रह देवगुरु बृहस्पति होते हैं और शुक्र के साथ इनकी शत्रुता भी है। अब ऐसी स्थिति में देवगुरु बृहस्पति आपके लिए शत्रुता निभाएंगे और शुक्र ग्रह का जो ट्रांजिट होगा वो बड़ी इंपॉर्टेंट जगह हो जाएगा। शुक्र आपके लाभ के घर पर आएंगे, प्रॉफिट के घर पर आएंगे। अब ये प्रॉफिट पर आएंगे तो मैं आपके लिए ये कहना चाहता हूं कि पलक झपकते ये होगा। मतलब मैं दो राशियों की बात कर रहा हूं जो थंबनेल में लिखी हुई हैं, उनमें से एक है धनु। आपके व्यापारिक संबंध अच्छे हो जाएंगे, घर में कोई मांगलिक कार्यक्रम बनने का योग बनेगा, योजनाबद्ध तरीके से होगा, विदेश यात्रा का अवसर आपको प्राप्त होगा और संतान संबंधी जो कष्ट चल रहा है उससे आपको मुक्ति मिलेगी। मंत्र की सिद्धि, धन मकान सवारी सुख की प्राप्ति पर कामुक प्रवृत्ति हो जाएगी। और उसका कारण यह है कि ग्यारहवां स्थान में है और ग्यारहवां स्थान दूसरी स्त्री या दूसरे पुरुष का भी होता है और सप्तम से ये पंचम हो जाता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और आपको विशेष रूप से अपनी पुत्री के माध्यम से लाभ प्राप्त होगा। और साथ में जिन लोगों के बड़े भाई बहनों के साथ तनाव चल रहे हैं उनका रिलेशन मजबूत हो जाएगा, भाई बहनों के साथ में तनाव कम होगा। ऐसा Kundli ग्रह स्थिति यहाँ मुझे नजर आ रही है। अब मैं आपसे बात करना चाहता हूं नेक्स्ट राशि के बारे में, और ये जो राशि रहेगी इसके लिए ग्रह योग बड़े अच्छे हैं और नाम है मकर। और जो मैंने लिखा है ना, अगर किस्मत नहीं चमकी तो कहना, ये 25 दिन आपके, जी हाँ ये 25 दिन आपके। और उसका कारण है कि आपकी मकर राशि है और मकर राशि से जो गोचर होगा शुक्र ग्रह का, वो आपके कर्म भाव पर होगा और एक मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग बनेगा, एक केंद्र त्रिकोण राजयोग बनेगा। और शुक्र बुद्धि को, उन्नति को, मनोरंजन को, नीति को, शास्त्र को, विद्वानता को, अकस्मात धन लाभ को, संतान के घर को, ये सभी चीजों को लेकर के ट्रांजिट कर जाएगा आपके दसम भाव पर, कर्म भाव पर। ऐसे में उच्च शिक्षा प्राप्त होगी, व्यवहार के कुशल हो जाओगे, बुद्धि अच्छी चलेगी, न्याय संगत सोच रहेगी, वाहन इत्यादि का सुख प्राप्त होगा और माता पिता से लाभ प्राप्त होगा, पैतृक संपत्ति का लाभ प्राप्त होगा, संगीत में, गायन में लाभ प्राप्त होगा, कॉस्मेटिक में, फैशन में, कंप्यूटर में, ऐसी चीज़ों में लाभ प्राप्त होगा। यानी कि ग्रह योग आपके लिए अनुकूल है, क्योंकि दो दो राजयोग, एक केंद्र त्रिकोण राजयोग और एक मालव्य राजयोग आपके लिए बन रहा है। बहुत बढ़िया है।
बहुत बढ़िया है, लिटरली बहुत बढ़िया है। इसलिए मैंने बोला है 25 दिन फिर एक साल बाद ही लौटेंगे, क्योंकि पूरे एक साल बाद शुक्र ग्रह का परिवर्तन अपनी तुला राशि में हो रहा है। 29 तारीख की रात को हो रहा है, 25 दिसंबर तक ये परिवर्तन रहेगा और इसके व्यापक प्रभाव आप पर पड़ेंगे। मैं आपसे बात करना चाहता हूं, ये मैंने आपसे पहली राशि की बात करी है जो सबसे बढ़िया है दो में से। अब नेक्स्ट बात करेंगे और राशि का नाम रहेगा मीन। अब मीन के दोस्तों आपके लिए जो ग्रह स्थिति रहेगी वो एक फ्लैक्चुएशन वाली रहेगी, और जो मैंने लिखा है ना पलक झपकते ये होगा। आप इसमें आते हैं दूसरे नंबर पर। पहली जो आ रही थी वो मैं आपसे धनु की चर्चा कर चुका हूं, अब मीन की बात कर रहा हूं आपसे। फिर बचेगी हमारी एक राशि, वो भी आपको बताएंगे उसमें क्या होगा। अब यहां पर डिपार्टमेंट अच्छा नहीं है। एक तो तीसरे भाव के मालिक शुक्र हैं और अष्टम भाव में आ जाएंगे, और अष्टम से अष्टम भी भाव तीसरा होता है, तो अब ऐसी स्थिति में आयु में वृद्धि करेंगे, ये एक प्लस पॉइंट है क्योंकि आयु के घर में आ रहे हैं। परंतु धोखे दिलाने का योग बनेगा। शुभ योग ये है कि आपकी रिसर्च पूरी हो जाएगी। अगर आप रिसर्चर हैं, आप स्टोरीज लिखते हैं, डायलॉग लिखते हैं, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप प्रिंट मीडिया में हैं, आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा, ऐसा मैं ये कह सकता हूं आपके लिए। अगर मैं आपसे बात करूं यात्राओं की, अगर आप लंबी दूरी की यात्रा करना चाहते हैं तो उस दृष्टिकोण से भी समय शुभ है। छोटे भाई बहनों का स्नेह सहयोग आपको प्राप्त होगा। अब बात करते हैं एक आखिरी राशि की, और वो रहेगी कुंभ, और वो आती है अपना अगर किस्मत नहीं चमकी तो कहना। ये 25 दिन आपके यानी कि शुभ साइन बन रहे हैं, केंद्र त्रिकोण राजयोग बन रहा है, भाग्य के घर में शुक्र ग्रह आ रहा है, सुख साधन प्रॉपर्टी वाहन जमीन जायदाद लेकर के आ रहा है, राजनीति को लेकर के आ रहा है, मन को लेकर के आ रहा है, मां के सुख को लेकर के आ रहा है, और पुत्र पौत्र के घर में आ रहा है, उत्तम विद्या के घर में आ रहा है, विदेश के घर में आ रहा है, यानी कि बड़े शुभ योग आपके लिए बन रहे हैं। इसमें कोई किंतु परंतु दो मत नहीं है। आप बेझिझक आगे बढ़िए, ग्रह आपके साथ और पूर्ण रूप से आपके साथ है। इसलिए मैंने कहा कि मकर राशि और कुंभ राशि को सबसे अच्छा एडवांटेज प्राप्त हो रहा है। कुंभ राशि के लिए तो ये 25 दिन बहुत बेहतरीन है अगर आप अच्छे से मेहनत कर लेते हैं तो। दोस्तों ये आपका आज का फल। यदि आप भी Kundli बनवाना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, पूजा पाठ, रत्न या रुद्राक्ष लेना चाहते हैं तो मुझे संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।